अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to the Students Platform. Viewers, आज हम S O C one O one के लेसन 18 को डिस्कस करेंगे। इससे पहले कि लेसन स्टार्ट करें, आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें, साथ ही बेल के आइकन को भी प्रेस कर दें। उसके अलावा आप लोग समझते हैं कोई सब्जेक्ट जो है वो आप लोगों को समझ नहीं आ रहा, उसमें आप वीक हैं तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं उसके रिलेटेड भी इंशाअल्लाह ताला Short Lectures अपलोड करूँगा। लेसन की तरफ बढ़ते हैं, एक्सप्लेनेशन ऑफ क्राइम। यहाँ पे बात करेंगे हम कि लोग क्राइम क्यों करते हैं। सबसे पहले बायोलॉजिकल एक्सप्लेनेशन देखते हैं। कह रहे हैं कि तीन तरह के बताए गए हैं यहाँ पे बायोलॉजिकल। एक तो बॉडी टाइप है, people with squarish muscular bodies are more likely to commit street crimes, mugging हो गई, रेप हो गया। यानी यहाँ पे कह रहा है कि जो लोग हेल्दी होते हैं देखने में, मतलब कि जो मस्कुलर बॉडीज़ होती हैं जिनकी, वो आमतौर पर ज़्यादा क्राइम करते हैं। उसके अलावा कह रहा है एक्स वाई वाई थ्योरी के मुताबिक एक्स्ट्रा वाई क्रोमोसोम जिनके अंदर होता है मेल्स के अंदर, वो क्राइम करते हैं। और उसके अलावा कह रहा है कि जिनकी इंटेलिजेंस जो होती है वो लो होती है, वो क्राइम करते हैं। ये सारी एक्सप्लेनेशन जो दी गई है ये इंपॉर्टेंट नहीं है। साइकोलॉजिकल एक्सप्लेनेशन क्या है, इसमें कह रहा है कि जो लोग क्राइम करते हैं वो साइकोलॉजिकली एबनॉर्मल होते हैं, लेकिन बाद में ये देखा गया कि ये लोग सबसे ज़्यादा नॉर्मल होते हैं, इन्हें पनिशमेंट का खौफ नहीं होता। इसको हम डिटेल से करेंगे। सोशियोलॉजिकल एक्सप्लेनेशन, ये एक सोसाइटी है जो किसी को क्रिमिनल बनाती है। इसके मुतालिक मुख्तलिफ थ्योरीज दी गई थी, उनको देखते हैं। इस लेसन में हम एक ही थ्योरी को पढ़ेंगे, वो है theory of differential association by E Sutherland. इन्होंने कहा था डेवियंस जो है यानी कि क्राइम एक लर्न बिहेवियर है जो बंदा दूसरे लोगों के साथ एसोसिएशन से सीखता है। इसकी फैमिली में कोई ऐसा मौजूद है, इसकी कंपनी में ऐसे लोग मौजूद हैं जो इसको डेवियंस की तरफ ले जाते हैं। जिस तरह ड्रग्स का इस्तेमाल आमतौर पर इंसान अपनी कंपनी की वजह से शुरू करता है और बाद में इसका आदी बन जाता है। लेसन व्यूअर्स आपका बिल्कुल Short सा और सिंपल सा था, कंप्लीट हो गया। जल्दी मिलते हैं अपने लेसन 19 के साथ। टिल then take care, अल्लाह हाफिज़।